स्वागत नहीं करोगे हमारा। So welcome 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 everyone to this amazing session. जिधर हम आज क्या कवर करेंगे, आपकी प्यारी प्यारी मीठी मीठी आरटीपी ऑफ नवंबर 24। टेंशन लेने का नहीं भाई, छोटी सी आरटीपी है, क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चन रेपिटेटिव है। तो हम क्या करेंगे, हम जितने भी न्यू क्वेश्चंस हैं और जितने भी एमसीक्यू केस सिनेरियो है सारे सॉल्व करेंगे। जो एकदम रेपिटेटिव क्वेश्चन है आपने क्लास में कवर किए, उस पर अपने को टाइम वेस्ट करने का जरूरत नहीं है, because even I know that you might be watching this video towards the back end of your exams. मतलब एग्जाम्स बहुत नज़दीक है आपके, तो आपका पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट आधा आधा घंटा बहुत कीमती है। तो आप भी आरटीपी में इसलिए आए रहोगे ये देखने के लिए सर नया है क्या कुछ, तो बस वो जो नया है वो करा दूंगा एकदम बढ़िया तरीके से, और आपको क्या आहा ओहो मजा आ जाएगा। ठीक है, चलो तो मैं क्या कह रहा हूँ, without wasting any time let's start. ठीक है, अच्छा मैं ये आरटीपी जो भी सॉल्व कराऊंगा, इसका ये पूरा सॉल्व वाला आरटीपी है ना, मैं अपने Telegram पे डाल दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज जाके ज्वाइन कर लेना। ठीक है, चलो तो फटाफट से हम शुरू करेंगे आरटीपी। आ जाओ, सबसे पहले we will start with case scenario number 1। ठीक है, अब केस सिनेरियो नंबर 1 में हम पता है क्या करने के एग्जाम में, कभी भी पहले क्वेश्चन पढ़ लेना क्या है, ऊपर ऊपर से क्वेश्चन देख लो क्या क्या पूछा है, तो सिनेरियो पढ़ते समय अपना माइंड उस तरफ रहेगा। ठीक है, सबसे पहले पूछा है when and by what amount the revenue would be recognised, तो रेवेन्यू कब रिकॉर्ड करना है, कितना रिकॉर्ड करना है, ये पूछा गया है। ठीक है, उसके बाद what will be the amount of finance income with respect to sales, तो शायद वो सिग्निफिकेंट फाइनेंसिंग कंपोनेंट होगा इसके अंदर, तो उसका फाइनेंस इनकम वगैरह पूछा है फॉर the year 16-17, देख लेंगे सर। फिर पूछता है what will be the amount of trade receivable as on 31 March against the sale made on 1 October 16। तो ट्रेड रिसीवेबल का अमाउंट पूछा, कोई दिक्कत नहीं है अपने को। What will be the amount of revenue recognised in the year 15-16 with respect to sale arrangement with B limited, तो 15-16 का भी कुछ सेल्स का अमाउंट पूछा है और सेम पूछा है रेवेन्यू 16-17 का, तो 5 एमसीक्यू है भाई। ठीक है, जहां तक अपने को एमसीक्यू पढ़ के लग रहा है रेवेन्यू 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 का बात कर रहा है, मतलब 115 आ गया है ना, तो छोड़ मत देना ये इंडेक्स, बड़ी बहुत इंपॉर्टेंट इंडेक्स होता है ये। ठीक है, चलो तो इंडेक्स 115 के ऊपर जहां तक मेरे को लग रहा है पांचों के पांचों एमसीक्यू है। आ जाओ देखते फटाफट से क्या बोलता है। <coughs> D limited prepares the financial statements to 31 March each year. Following information on revenue transactions are relevant for the year ended 31 March 17. कुछ कुछ इंफॉर्मेशन दे रखा है, क्या क्या है। On 1 October 16, D sold a product to a customer for 1,21,000. तो ये डेट ऑफ सेल क्या है, 1 October 16. The amount is payable on 31 March 18. ओ भाई, तुम अगर टाइम में बना के देखोगे ना, तुमने सेल कब किया है, तुमने सेल किया है 1 अक्टूबर 16 को। मैं थोड़ा ऊपर खींच लेता हूं इसको। हाँ, तुमने सेल किया है 1 अक्टूबर 16 को, पैसा कब आएगा, 31 दिसंबर 18, मतलब मोर देन 2 इयर्स, 2 साल 3 महीने बाद आएगा पैसा, वो तो ठीक है। तो ये डेट ऑफ सेल है और इस दिन आपको डेट ऑफ पेमेंट या डेट ऑफ रिसिप्ट ऑफ मनी जो भी है, ठीक है। आगे, the manufacturing cost was 80,000, the customer had a right to return the product. Customer चाहे तो कभी भी रिटर्न कर सकता है at any time up to and including 31 March 16। तो रिटर्न का डेट कब तक है? सॉरी, 31 दिसंबर 16, 31 दिसंबर 16 तक ये है लास्ट डे ऑफ रिटर्न, ठीक है, ध्यान रखना, this is the last day of return, ठीक है। At 1 October 16, now this is very important, D Limited had no reliable evidence regarding the likelihood of the return of the product by customer. 1 October को, 1 अक्टूबर को D had no reliable evidence, उसके पास कोई एविडेंस नहीं है regarding the likelihood of the return. Basically हम एस्टिमेट नहीं कर पा रहे हैं कि वो रिटर्न करेगा कि नहीं करेगा। नॉर्मली क्या होता है, हम राइट ऑफ रिटर्न वाले केस में ऐसा बोलते हैं कि 100 यूनिट बेचे, हमारा 5 एस्टिमेट बोलता है कि 5% रिटर्न आएगा, तो हम 5% रेवेन्यू बुक नहीं करते थे, बाकी 95% बुक कर लिया करते थे। अब इसने जितना भी बेचा है इसको अंदाजा ही नहीं बैठ रहा है कि मेरे को कितना रिटर्न आएगा, तो ऐसे केस में स्टैंडर्ड बोलता है रेवेन्यू बुक नहीं करने का। क्यों? क्योंकि आपको नहीं पता ना रिटर्न करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा। देखो अंदाजा लगा पा रहे हो, सपोज मैं ऐसा है 100% का सेल्स किया है मैंने और मुझे पता है कि 10% रिटर्न, रिटर्न आएगा, तो 90% आज बुक कर लो, 10% को आप रिटर्न का पीरियड खत्म होने के बाद बुक करना। अब वो बोलता है मेरे को 100% को लेकर ही डाउट है, मेरे को पता ही नहीं इसके बारे में, अंदाजा ही लगा नहीं पा रहा हूं मैं। तो स्टैंडर्ड बोलता है अगर अंदाजा नहीं लगा पा रहे हो तो आप इसका रेवेन्यू बुक नहीं करने का जब तक रिटर्न का पीरियड खत्म ना हो जाए। बेसिकली आप इसका रेवेन्यू फिर कब बुक करोगे? अक्टूबर में मत बुक करना, आप इसका रेवेन्यू 31 दिसंबर में बुक करना, ठीक है। आगे देखते क्या बोलता है। The product was not returned by the customer before 31 December and so the right of return for the customer expired. मतलब ये लास्ट डे ऑफ रिटर्न है, यहां तक रिटर्न नहीं आया तो आप यहां रेवेन्यू बुक कर सकते हो, बुक रेवेन्यू। अच्छा मैं वापस से बता दूं, यहां इन्होंने ये लाइन लिखी है ना, इसलिए मैं ऐसा असम्पशन ले रहा हूं कि मैं रेवेन्यू 31 दिसंबर को बुक करूंगा। अगर सपोज ऐसा बोलता कि नहीं नहीं company estimates there will be no returns, company का अंदाजा है पास्ट हिस्ट्री के रिटर्न नहीं आते, तो फिर वो पूरा रेवेन्यू 1 अक्टूबर में बुक कर लेता। तो मेरी बात समझो, देखो रट्टा मत मार के देना, लॉजिकली समझो यहाँ क्या हो रहा है। सबको समझा ये वाला पार्ट? ठीक है sir. On both 1 October 16 and 31 December 16, the cash selling price of the product was 1 lakh. तो प्रोडक्ट का सेलिंग प्राइस कितना है? कैश सेलिंग प्राइस मतलब अगर कस्टमर आज ही पेमेंट कर देता, आज मतलब जिस दिन रेवेन्यू बुक कर रहे हो उसी दिन अगर कस्टमर पेमेंट कर देता तो 1 लाख पेमेंट करता। रियलिटी में वैसा नहीं है, रियलिटी में he will make payment of 1,21,000। Extra काहे के लिए पे कर रहा है? शादी है क्या? शादी नहीं है, 2 साल के बाद पे कर रहा है ना भाई। डेट अभी देखो, अब हम मानते हैं कि अक्टूबर की डेट ही भूल जाओ, अक्टूबर भूल जाओ, अक्टूबर को अपनी जिंदगी से निकाल दो, अब अपने लिए 31 दिसंबर की डेट है। अब इस दिन से अगर आप देखोगे डेट ऑफ पेमेंट तो 2 साल के बाद पेमेंट करने वाले हो, तो ये वो 2 साल का इंटरेस्ट है।
ठीक है, रेट भी दे रखा है, टेन परसेंट का रेट है। अब एक काम करते हैं, इतना अपन ने पढ़ लिया ना, इसको लेकर एमसीक्यूज देखते हैं क्या क्या है। पहले सबसे पहला, when and by what amount revenue should be booked with respect to sales made on first October. मैंने क्या बोला, अक्टूबर में तो सेल्स कर दिया, अंदाजा लगा तो पा रहे हो नहीं कि कब कितना रेवेन्यू बुक करना है, तो एक्सपायरी कब हुई थी, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, तो इस दिन अपन बुक करेंगे रेवेन्यू। और रेवेन्यू कितना रहेगा, भले पेमेंट वन ट्वेंटी वन का आएगा, रेवेन्यू इतना नहीं रहेगा, रेवेन्यू आपका सिर्फ और सिर्फ वन लाख रहेगा। जो कैश सेलिंग प्राइस है वो आपका रेवेन्यू होता है, तो ये आपका रेवेन्यू रहेगा। तो इसका आंसर डी होना चाहिए भाई, चेक कर लेना। उसके बाद पूछता है what will be the amount of finance income to be recognised in respect of sales in the year sixteen seventeen. मतलब सिक्सटीन सेवनटीन मतलब देखो ये वाला साल सिक्सटीन और ईयर एंड तक, थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन इधर किधर आएगा ना, मैं लिख रहा था थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन आएगा। तो आप फाइनेंस इनकम कितना बुक करें, अब यहाँ एक मिस्टेक कर सकते हो आप। आप पता है क्या करोगे, आप बोलोगे सर सेल्स तो अक्टूबर में किया था, तो अक्टूबर से लेकर मार्च छह महीने का निकालो फाइनेंस इनकम। गलत जवाब, गलत जवाब। आप फाइनेंस इनकम कब से निकालोगे, जिस दिन आपने ट्रेड रिसीवेबल वगैरह बुक किया है। देखो आप एंट्री क्या मारोगे, आप थर्टी फर्स्ट दिसंबर सिक्सटीन को एंट्री मारोगे ना, क्या एंट्री मारोगे, ट्रेड रिसीवेबल्स टू रेवेन्यू। पैसा तो आया नहीं है ना, तो इस, इस दिन आपने एंट्री मारी ना यार। तो जब फाइनेंस इनकम निकालोगे तो दिसंबर से लेकर मार्च तक का निकालना, लॉजिकल भी है। तो दिसंबर से मार्च का आता है तीन महीने का, अब सीधा सीधा निकाल पाओगे आप कैसे, आप बोलोगे वन लैक्स इंटू कितना परसेंट है भाई, परसेंटेज है, परसेंटेज है टेन परसेंट, तो आप बोलोगे into ten percent into three by twelve, twenty five hundred है ऐसा ऑप्शन? हाँ सर बी है, B is the answer. I hope तुमको समझ रहे हैं अपन क्या कर रहे हैं भाई, बराबर, ठीक है। अच्छा इसकी एंट्री क्या रहेगी ये पच्चीस सौ की, ट्रेड रिसीवेबल बढ़ेगा और to finance income twenty five hundred, twenty five hundred, ये आपकी एंट्री हो जाएगी, ठीक है। फिर पूछता है what will be the amount of trade receivable as on thirty first March. अल्ले ले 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 मेले बाबू, सिंपल सिंपल एमसीक्यू पूछेगा। ट्रेड रिसीवेबल पहले एक लाख था, फिर फाइनेंस इनकम बुक किया तो और बढ़ा दिया, तो हो गया एक लाख दो हजार पांच सौ। सी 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 करती, सी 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 करती मैं मरू, खत्म, आ जाओ। तीन एमसीक्यू हो गया, चौथा एमसीक्यू इसको लेकर है क्या, अमाउंट ऑफ रेवेन्यू इन फिफ्टीन सिक्सटीन, नहीं नहीं ये तो सिक्सटीन सेवनटीन की बात चल रही थी, नहीं इसका नहीं है ये। चलो दूसरा पैराग्राफ पढ़ना पड़ेगा अभी अपने को, ठीक है, आ जाओ। क्या बोलता है, on first July fifteen D limited began an arrangement to sell goods to third party B, जुलाई में चालू किया, बराबर। The price of the goods was set at rupees hundred, price कितना है सौ रुपया, for all sales in two year period, जो भी सेल करोगे सौ रुपया प्राइस है इसका। However if the sales of the product of B exceeded sixty thousand units in the two year period ending thirtieth June, then the selling price of all units would be rupees ninety per item. Similar question है वन वन फाइव के अंदर होता है, ठीक है, कि अगर आपको पता है डे वन पे कि सिक्सटी थाउजेंड यूनिट से ऊपर आप परचेस करोगे तो नाइन्टी के हिसाब से रेवेन्यू बुक करना, बट जब तक हमारा अंदाजा ये नहीं बोलता है कि सिक्सटी के ऊपर जाएगा तब तक रेवेन्यू सौ का बुक होता है, और बाद में अगर अंदाजा चेंज हो गया तो फिर क्यूमुलेटिव कैचअप बेसिस अप्लाई करते हैं।
एनीवेज आजा देखता अपन। Sales of goods in 9 month period ending total 20,000। देखो सेल्स 60 के ऊपर आज नहीं जाना चाहिए, अंदाजा होना चाहिए कि मेरा सेल्स 60 के ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो क्या बोलता है, तो अभी तो 20,000 का अपन ने किया है, अ, unit sale, and this volume of sales per month was not expected to change before 30 June. मतलब इसी हिसाब से चलता चला तो 60 के ऊपर तो नहीं जाएगा। तो बेसिकली अगर आप बात करोगे इन द ईयर 16-17, मतलब ये साल 16-17 सॉरी 15-16, 15-16, अगर आप 15-16 की बात करोगे, है ना, यहाँ से जब से सेल किया 15 से और ये साल की, तो आपने 20,000 यूनिट्स सेल किया है। और अगर इसकी बात करोगे तो कितना आप अभी तो एज पर 100 ही बुक करोगे रेवेन्यू, तो आपका 20 लाख का रेवेन्यू हो जाएगा, ठीक है। अब आता है अगला साल। However in the year 31 March 17 total sales of the goods to B were 35 lakhs, sales हो गए 35 लैक्स, ठीक है। <coughs> द एस्टिमेट वाज रिवाइज्ड, वापस से total sales were 35 lakhs and based on current orders from B Limited the estimate was revised. The directors estimated the total sales of to B in the 2-year period would be more than 60,000. अब अंदाजा चेंज हो गया, तो क्या करें, अब क्यूमुलेटिव कैचअप से लगाना पड़ेगा। निकालने के दो तरीके, दोनों सिखाऊँगा। सबसे पहला आप बोलो इन द ईयर 16-17 मेरा सेल्स कितना हो गया 35,000 का, तो इसका तो रेवेन्यू एज पर 90 बुक करोगे बराबर, तो आप बोलोगे 35,000 इंटू 90, तो ये आएगा 31.5 लैक्स। उसके अलावा आपको इसी साल में एडजस्ट करना पड़ेगा जो आप एक्सेस रेवेन्यू बुक करके बैठे हो। तो 20,000 यूनिट्स पे आपने कितना ज्यादा बुक कर लिया, 10 रुपये ज्यादा बुक कर लिया है, तो ये आप लेस करोगे तो कितना आएगा, मेरे ख्याल से 2 लाख रुपए आएगा। तो टोटल आएगा 29.5 lakhs. This is one way of doing it. और एक और तरीका है, क्या कर सकते हो आप, आज तक till date what should be the revenue booked, तो मैं बोलूँगा टिल डेट 35 और 20, टोटल टिल डेट 55,000 पे रेवेन्यू होना चाहिए बुक एज पर 90, टिल डेट की बात कर रहा हूँ। तो 55,000 इंटू 90 विच विल बी 49.5 लैक्स, बराबर। आप बुक कितना कर चुके हो, you have already booked in the previous year 20 lakhs, तो ऑलरेडी बुक्ड 20 लैक्स। तो अब कितना बुक करना है, मैं बोलूंगा इन द ईयर 15-16 कितना बुक किया था आपने, इतना बुक किया था, तो और 16-17 में कितना बुक करना पड़ेगा, इंक्रीमेंटल 29.5। कैसे भी करो आंसर सेम आएगा। मेरे ख्याल से यही दो एमसीक्यू पूछा था रेवेन्यू को लेकर, देख लेते एक बार अपन। <coughs> What will be the amount of revenue recognised in the year 15-16, 20 लाख आया था। Amount of revenue in the 16-17 कितना आया था, 29.5 ना, बी खत्म। ये MCQs are over, done and dusted. Is this clear to everyone? चलो केस सिनेरियो नंबर 2 क्या बोलता है सुनना। Messrs X Y Z and company is an auditing firm During his audit the firm is facing difficulty in accounting of the following transaction. ओहो, इनको डिफिकल्टी आ रही है, कोई नहीं, मुझको बहुत अच्छे से आता है, मैं बिल्कुल सिखा दूंगा। A Limited established a defined benefit pension plan for its eligible employees. The balance sheet of A on 31st March 17 currently includes estimated net liability at 31st March 16. होता क्या सुनो, अपने पास होता है DBO, defined benefit obligation, फिर होता है प्लान असेट। इन दोनों को हम नेट करके दिखाते हैं। अब नेट में अगर लाइबिलिटी ज्यादा है तो नेट लाइबिलिटी दिखेगा, अगर प्लान असेट ज्यादा है डीबीओ से तो नेट असेट दिखेगा। अब नेट लाइबिलिटी इनके पास, ठीक है। सबसे पहले बोलता है थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन को जो भी वैल्यू थी, it includes the opening balance of thirty first March sixteen. तो बेसिकली आपका ओपनिंग फर्स्ट अप्रैल सिक्सटीन और थर्टी फर्स्ट मार्च सिक्सटीन जो बोलना है बोल दो, इट इज 18.75। ध्यान रखना लाइबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब अपने पास जितने भी अपन ने क्वेश्चन किए थे पहले क्लास के अंदर, उसमें सिंपल क्या होता था कि ये भी दिया होता था, ये भी दिया होता था, तो नेट भी दिया होता था, ऐसा ईजी होता था निकालने को। बट यहाँ डायरेक्टली नेट दिया हुआ है, तो ध्यान रखना। एनीवेज आगे बढ़ जाते हैं। The following matters relate to the plan for the year ended thirty first March seventeen. The estimated current service cost, current service cost की एंट्री क्या आती है? Current service cost to DBO, मतलब बेसिकली लाइबिलिटी बढ़ जाता है आपका, तो ये आपका बढ़ना चाहिए बाय, अच्छा बाय सिक्स करोड़। थोड़ी जगह छोड़ देना इधर, क्यों? पहले हम इंटरेस्ट निकालते, करंट सर्विस कॉस्ट ईयर के एंड पे बुक होता है, उस पर इंटरेस्ट नहीं आता है, ध्यान रखना। तो मैं लिखूंगा सी एस सी सिक्स करोड़, ठीक है। अगला ये इंपॉर्टेंट है जो मैं डिस्कस करूँ अगला। अच्छा बाय द वे मुझे इसमें भी पहले एमसीक्यूज पढ़ने चाहिए थे, ध्यान नहीं रहा मुझे, आप एग्जाम में पहले एमसीक्यूज पढ़ना, ठीक है। On thirty first March seventeen A limited paid contribution of seven C R into the plan, तो आपने कंट्रीब्यूशन किया है, and charge this amount as an operating expense. अब इधर लफड़ा हो गया है, इन्होंने गलती क्या कर दी है सुनना, इन्होंने गलती कर दी है इसको ऑपरेटिंग एक्सपेंस चार्ज करके। इसमें एक्चुअल में एंट्री क्या होनी चाहिए, इसकी एक्चुअल जब कंट्रीब्यूशन करते हो आप तो एंट्री होती है plan asset to cash bank, ये एंट्री होनी चाहिए। इन्होंने डब्बों ने क्या एंट्री मार दी, इन्होंने एंट्री मार दी expense to cash bank, expense इन्होंने पीएनएल टू कैश बैंक कर दिया, ठीक है। अब रेक्टिफिकेशन एंट्री मारनी आती है। What is the rectification entry for this? PNL आपने गलत ही डेबिट कर दिया है, तो इसका होना चाहिए टू पीएनएल। रिवर्स करोगे, जाना कहां चाहिए था? प्लान असेट में। अब ऑफकोर्स प्लान असेट आप बना नहीं रहे हो, you are not preparing the plan asset. Plan asset और डीबीओ में होने वाले सारे एडजस्टमेंट्स नेट लाइबिलिटी से एडजस्ट होने चाहिए। तो बेसिकली आप इसको नेट लाइबिलिटी से एडजस्ट करोगे, कितना? सेवन और सेवन, सेवन था ना। तो इसका इंपैक्ट मेरे इस वर्किंग पे क्या आएगा? इसका इंपैक्ट लाइबिलिटी गिर रही है मेरी सेवन से। सर ऐसे कैसे गिर गई लाइबिलिटी? जब आप कंट्रीब्यूशन करते हो तो असेट बढ़ता है, तो असेट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो असेट बढ़ेगा, लाइबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से लाइबिलिटी गिरेगी, ऐसा।
तो सेवन बोलते ना लेस कंट्रीब्यूशन। देखो वापस से अगर नेट असेट में होता ना तो असेट बढ़ा देता मैं, लाइबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से कम हो रहा है। सर सेकंड इफेक्ट कैश में मत करना सेकंड इफेक्ट, अब वो पीएनएल से एडजस्ट होना चाहिए सेकंड इफेक्ट, क्योंकि आपने रेक्टिफिकेशन एंट्री मारी, रेक्टिफाई किया बेसिकली आपने। उसके बाद बोलता है annual market yield on high quality corporate bonds on first April sixteen. इसकी एंट्री क्या होती है? Interest expense to net liability आठ परसेंट है। किस पर निकाला आठ परसेंट? ओपनिंग पे निकालना आठ परसेंट। सर ये क्यों? क्योंकि ये सब ईयर एंड पे वो ऐसा मान लेना। अच्छा बोला भी है कि कंट्रीब्यूशन भी ईयर एंड पे किया है, करंट सर्विस कॉस्ट तो वैसे भी ईयर के एंड पे बुक होता है। तो 18.75 इंटू पिंटू चिंटू कितना? 8 परसेंट, तो आएगा 18.75 इंटू एट परसेंट वन पॉइंट फाइव, ये आ गया आपका इंटरेस्ट, ठीक है। उसके अलावा क्या दे रखा है? क्लोजिंग कितना है? 20.5, तो कुछ तो डिफरेंस आएगा। डिफरेंस जरा निकालोगे क्या? उसी को तो बोलेंगे एक्चुएरियल गेन लॉस। देखो जरा अपना 18.75 है प्लस 1.5 है प्लस 6 है माइनस 7 है, तो ये आता है 19.25 माइनस 20.5, 1.25। लाइबिलिटी ज्यादा, लाइबिलिटी ज्यादा है, जितना अपन निकाल रहे हैं वो आ रहा है नाइनटीन पॉइंट टू फाइव और ये 20.5, मतलब लाइबिलिटी बढ़ानी है, तो ये एक्चुएरियल लॉस हो गया। इसको रीमेजरमेंट लॉस भी बोलते हैं, also known as remeasurement loss, जाता है ओसीआईएनआर के अंदर, रीमेजरमेंट लॉस। अब देखते हैं एमसीक्यू पूछा गया है। आइडियली वापस बता दूं, एमसीक्यू पहले पढ़ लेना भाई एग्जाम के अंदर। What is the amount of net adjustment to be made in the statement of profit and loss? Profit and loss में क्या क्या एडजस्टमेंट आएगा सुन लो। क्या इंटरेस्ट मेरे प्रॉफिट लॉस में जाएगा? हाँ, तो ले लो 1.5 प्लस। क्या करंट सर्विस कॉस्ट जाएगा? हाँ, 6 भी ले लो, प्लस कंट्रीब्यूशन। देखो कंट्रीब्यूशन प्रॉफिट एंड लॉस में इंपैक्ट नहीं करना चाहिए था अगर करेक्ट एंट्री मारते तो। अगर हम एंट्री मारते plan asset to cash bank तो नहीं इंपैक्ट करता, लेकिन हमने गलत एंट्री मारी है, तो उसका जब आपने रेक्टिफिकेशन किया है तो ये इंपैक्ट करेगा प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है। तो 7 नेगेटिव इनकम बुक करो ना आप अभी रेक्टिफाई, रेक्टिफाई करने के लिए, तो ये लेस करना पड़ेगा आप एक्सपेंस में से। तो ये तो एक्सपेंस है और ये एक्सपेंस का रिवर्सल है, तो लेस करोगे आप 7, तो नेट में 0.5 का एडजस्टमेंट है deducted from profit and loss. Why deducted? क्योंकि नेट एक्सपेंस आ रहा है ना आपका, नेट में एक्सपेंस आ रहा है 0.5 का। कैसे आया? 6 प्लस 1.5 माइनस 7, क्लियर, खत्म। अगला, what is the amount of actuarial gain loss? अरे अभी तो निकाला था, कितना आया था? 1.25 लॉस आया था, वो भी 1.25 का। चलो <coughs> उसके अलावा what is the original provision required to be made on account of restoration of non current asset. अच्छा ये अगले, अगले पैराग्राफ को लेकर रहेगा, इसके एमसीक्यू पढ़ लेते हैं। एक तो पूछा है ओरिजिनल प्रोविजन रिक्वायर्ड, दूसरा पूछा है adjustment to be made in retained earnings, what will be the amount of 1 year's unwinding of discount on account of restoration, ऐसा कुछ तो पूछ रखा है, ठीक है। आ जाओ देख लेते हैं।
On first April E Limited completed the construction of a non current asset with a life of 20 years. The cost of construction were recognized in PPE and depreciated appropriately. तो जो खर्चा किया कंस्ट्रक्शन पे वो पीपीई में रिकॉर्ड किया और डिप्रिशिएट भी किया। E has a legal obligation to restore the site on which the non current asset is located. Site restore करने का आपके ऊपर ऑब्लिगेशन है, ठीक है। ऑन थर्टी फर्स्ट कब तो दो बीस साल बाद the estimated cost of restoration is 2.5 crore. The directors have made a provision of 0.125 in the draft balance sheet. अब 0.125 कैसे आया? इन्होंने क्या किया, जितना आपको डिसमेंटलिंग वाला खर्चा इंकर करना है, इसको डिसमेंटलिंग बोलते हैं, डिसमेंटलिंग रिस्टोरेशन, है ना। तो इन्होंने क्या किया, 2.5 डिवाइड बाय 20, हम ऐसे बुक करते क्या प्रोविजन? कभी भी नहीं, हम तो प्रेजेंट वैल्यू पे लाके बुक करते हैं प्रोविजन, बराबर क्या। An appropriate discount rate is 6%, present value दे रखा है। आपको एक बात बोलूं, मुझे नहीं पता आप लोगों को क्लिक हुआ कि नहीं हुआ, एक चैप्टर है सीएफएस, मैंने रिसेंटली इसका रिवीजन लिया था यूट्यूब के ऊपर। इसमें एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 9 है ना, ये रिसेंटली, अ, मेरे ख्याल से आरटीपीज वगैरह में कहीं तो आया था ये। उसमें एक एडजस्टमेंट था प्रोविजन का, मतलब एक सीएफएस के बड़े क्वेश्चन में छोटा सा एडजस्टमेंट था। मैंने पता नहीं वो कराते समय बताया भी था कि कभी-कभी उतना छोटा सा पार्ट किधर आ जाएगा तो करके रखना। तो ये एग्जैक्टली वही पार्ट है, अगर आपने नहीं कर रखा है तो कोई बात नहीं, कर रखा है तो सिर्फ रिकॉल करवा रहा हूँ, ठीक है, ध्यान रखना। चलो एनीवेज, अब करना क्या देखते हैं अपन। तो इन्होंने सबसे पहले गलती क्या कर दी है सुना, इनकी गलत एंट्री क्या है, इनकी जो गलत एंट्री थी, रॉन्ग एंट्री, इन्होंने क्या पास कर रखा है, इसमें एक अजम्पशन होता है कि इन्होंने जो प्रोविजन है वो कैपिटलाइज नहीं किया है, वो ट्रांसफर किया प्रॉफिट एंड लॉस में। तो इन्होंने एंट्री पास की है पेनल टू प्रोविजन, ये कर रखी है 0.125, 0.125, this they have already passed, this they have already passed, but this is the wrong entry ना, एंट्री भी रॉन्ग है और अमाउंट भी रॉन्ग है, भाई तुम हर तरीके से गलत हो। इसको मैं पहले सॉल्व करवा दूंगा, सर, करवा दूंगा और तीनों एमसीक्यू मेरे उससे बन जाएंगे। सुनना कैसा है, the estimated cost was 2.5, तो मुझे 2.5 का चाहिए प्रेजेंट वैल्यू दे रखा है, 6% के हिसाब से 20 साल के बाद का फैक्टर है 3.12। तो अब सबसे पहले हम इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो आपके प्रोविजन का करेक्ट अमाउंट क्या होना चाहिए, it should be 2.5 into 0.312। जरा करोगे प्लीज, 2.5 into 0.312, it should be 0.78। Entry मारते हुए चलेंगे, क्या एंट्री होनी चाहिए। अच्छा, सबसे पहले जो गलत किया है ना उसको आप रिवर्स कर देना, इसकी एक रेक्टिफिकेशन एंट्री मार देना, ठीक है, ताकि हमारी एंट्री मारनी आसान हो जाएगी। तो गलत किया था ना ये, तो इसकी रेक्टिफिकेशन एंट्री क्या रहेगी, उल्टा, प्रोविजन टू पीएनएल, Point one two five, point one two five. जो गलत किया पहले उसको रेक्टिफाई कर दिया मैंने। ये करने के बाद जो भी सही करना है बस उतना करूंगा तो काम बन जाएगा मेरा, ठीक है। जो पहले गलत था उसको रेक्टिफाई किया, अब जो भी सही करना है बस उतना करना तो काम बन जाएगा अपना। तो प्रोविजन कितना था अपना, two point five into point three one two, तो आएगा पॉइंट सेवन एट, ठीक है सर, ये प्रोविजन आ गया। इसकी एंट्री क्या होती है, एंट्री होनी चाहिए PP to provision, point seven eight, point seven eight. Provision का क्या होता है, अनवाइंडिंग, तो इसका आप अनवाइंडिंग करना एट द रेट सिक्स परसेंट, तो आएगा point seven eight into six percent, तो आएगा zero point zero four six eight. तो इसकी एंट्री क्या रहेगी, P N L to provision. P N L मतलब basically interest to provision, zero point zero four six eight, zero point zero four six eight. अब एक और चीज जो आप भूल जाओगे वो है जब आपने पीपी कैपिटलाइज किया है, अभी पहले तो नहीं किया था, अभी किया है, तो इतने अमाउंट पे आपको डेप्रिशिएट भी करना पड़ेगा ना। देखो जो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन है वो आप कैपिटलाइज कर चुके हो, डेप्रिशिएट कर चुके हो, बट ये जो रिस्टोरेशन है ये आपने ऐसा नहीं किया, कैपिटलाइज रिस्टोरेशन, सॉरी कैपिटलाइज और डेप्रिशिएट, तो उसको करना पड़ेगा आपको। तो एक ईयर एंड पे एक और एंट्री आएगी, ये भी एंट्री ईयर एंड पे आएगी। हाँ। क्या एंट्री आएगी, इट विल बी डेप्रिसिएशन, जो जाएगा पीएनएल में टू पीपीई। अमाउंट क्या रहेगा, पॉइंट सेवन एट को आप बीस साल में करोगे डेप्रिशिएट, तो point seven eight divide by twenty which will give me zero point zero three nine, zero point zero three nine. ये आप पहले कर लेना। वापस से एक रेक्टिफिकेशन एंट्री है, फिर प्रोविजन बुक करना, अनवाइंडिंग करना, डेप्रिशिएट करना, दैट्स इट। ये कर लो। इतना किया, हो गया। देखो फ्लाइंग कैसे दे दिया तुमको मैंने। अब आ जाओ, what is the original provision required? Original provision कितना होना चाहिए था, पॉइंट सेवन एट, तो बोल देना इसको। इसके मुंह पे फेंक के मारो आंसर, बोलो पॉइंट सेवन एट, मार दिया सर। आगे, what will be the adjustment to be made in the retained earnings account? Retained earnings मतलब बेसिकली पीएनएल में क्या क्या एडजस्टमेंट किया आपने। तो आओ इधर, सबसे पहले हमने एक प्रॉफिट बुक किया है, प्रॉफिट नहीं बुक किया है, रेक्टिफाई को रिवर्स किया है, तो ये करेंगे हम। सबसे पहले हमारा एक पॉजिटिव, पॉजिटिव पॉइंट वन टू फाइव है। उसके अलावा हमने एक्सपेंस बुक किया है, ये तो एक्सपेंस बुक नहीं हुआ, ये बुक हुआ है एक्सपेंस zero point zero four six eight. देखो जो भी पीएनएल में गया उतना ही देखना, बाकी किसी को मत देखना। जैसे ये गया पीएनएल में, इसको देखा, इसको देखा, और उसके अलावा ये गया पीएनएल में, इसको देखा, तो एक इनकम है और दो एक्सपेंस है, बराबर। तो ये एक्सपेंस zero point zero four six eight और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री नाइन ले लो, तो एक इनकम थी और दो एक्सपेंस है। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो क्या था रे, फोर सिक्स एट, और 0.039। जरा निकालो नेट इम्पैक्ट, तो 0.125 माइनस 0.0468 माइनस 0.039, कुछ तो आ रहा है 0.0392 है ऐसा। हाँ ये रहा, देखो ना कितने आसपास के आंसर दे रखे। ये तो बहुत आसपास का था भाई, ये और ये, बट आंसर इज सी, ठीक है, ध्यान रखना। चलो उसके बाद 1 ईयर्स अनवाइंडिंग ऑफ डिस्काउंट। अरे अनवाइंडिंग निकाली थी ना अपन एक साल की, कितनी थी अनवाइंडिंग वाज 0.0468। अरे समझ क्या रखा है हमको, आता है सर हमको, हाँ सर, ये सर आ गया सर। के सिनेरियोस खत्म, के सिनेरियोस खत्म। क्या तुमको समझ आते हैं क्या? देखो these are few things conceptually clear हो तो एग्जाम में दिमाग चलना चाहिए। मैं ये नहीं मानता एग्जाम में सेम टू सेम क्वेश्चन आएगा, but by doing such practice आपको एग्जाम में एक फ्लो समझता है किस तरीके से करना है, कहाँ कहाँ से पूछते हैं, है ना ऐसा। तो इन लोग केस सिनेरियोस बेसिकली बड़े क्वेश्चन में से उठा के चिपका देते तुम लोग को। क्लियर? परफेक्ट। अब जब मैं क्वेश्चंस कराऊंगा ना, तो जो भी क्वेश्चन किताब में नहीं है आपके वही कराऊंगा मैं, बराबर। चलो तो पहला है इंड एस 12, और मैं इंपॉर्टेंट भी बताऊंगा, ये एलडीआर है। अच्छा what about case scenarios? Case scenario दोनों के दोनों एलडीआर है, ये भी एलडीआर है, case scenarios are always LDR, ठीक है, और ये भी एलडीआर है, दोनों एलडीआर है भाई, टेंशन नहीं चाहिए अपने को, ठीक है। अब आ जाओ, ये नया क्वेश्चन है 12 का, बट सिंपल है, ठीक है, लॉजिकल है, जाएंगे अपन इजीली, पूरा क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं। X limited an Indian company owns a freehold land with a carrying value of 10 lakhs, तो कैरिंग वैल्यू 10 लाख है, which is not depreciated for tax purpose but is indexed for inflation. आप इंडेक्सेशन लगाते हो इसके ऊपर, इंडेक्सेशन आता है, बीबी सर को पूछो वरना, है ना, वो बताएंगे तुमको। यस पीपल, इंडेक्सेशन सिखाएंगे कैपिटल गेन के अंदर। देखो मेरे को नहीं आता है ये सब, तुम देख लेना। अरे ये पता है ना इंडेक्सेशन मतलब जो कॉस्ट है वो इंक्रीज हो जाती है उसकी वजह से, इन्फ्लेशन की वजह से, आता है मुझे भी। Indexed value and the fair value of such land is 15 lakhs, indexed value 15 है and fair value is 22 respectively. अच्छा, what will be the tax base for such freehold land for measurement of deferred tax? पूछा क्या सुनना आपको है ना, डिफर्ड टैक्स निकालने नहीं बोला है, पूछता है what will be the tax base for such freehold land for measurement, for measurement of deferred tax, ठीक है। <coughs> अब चार केसेस दिए हुए। पहला, X intends to sell it as a part of slump sale of business eventually after using it for business purpose, मतलब धंधे के साथ ही बेच देगा पूरा पूरा। X intends to sell the land individually and not on a slump sale, ठीक है, ये दूसरा है। तीसरा, X has classified such land as investment property and intends to sell it individually, not on a slump, slump sale. और चौथा, X follows revaluation model for freehold land. अच्छा एक सेकेंड, अगर फोर्थ पॉइंट में स्पेसिफिकली बोल रहा है X follows revaluation model, इसका मतलब बाकी तीन में वो शायद कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रहा होगा। सर कहाँ लिखा है? ये तो बोला नहीं लिखा है। अब नहीं लिखा है तो तुम कुछ भी मान सकते हो, बट चौथे में क्लियरली बोला है कि he is following revaluation model, तो मे बी इट इज इंप्लाइड कि पहले तीन में कॉस्ट फॉलो कर रहा होगा। सर कॉस्ट रहेगा तो क्या फर्क पड़ेगा? कॉस्ट रहेगा तो आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स में आप कैरिंग ऑन पे रखोगे फिर, ठीक है। एनीवेज आगे आ जाओ, important line, this is important. क्या बोलता है? As per the applicable tax laws in the jurisdiction, मतलब जिस कंट्री में आप हो उसके टैक्स लॉस के हिसाब से indexation benefit is not available if the freehold land is sold as per part of slump sale. बोलता है अगर आप स्लम्स की तरह बेचोगे तो इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। Wow, but indexation benefit is available if the freehold land is sold individually. अगर फ्री होल्ड को इंडिविजुअली बेचने का प्लान है तो फिर आपको इंडेक्सेशन बेनिफिट मिलेगा। इन शॉर्ट, जहां जहां स्लम सेल पे बेचने का बात करोगे वहां वहां आपका टैक्स बेस दस लाख होगा, मतलब विदाउट इंडेक्सेशन। दस लाख कैसे आया सर? अरे दस lakh was the carrying value, अपने पास कोई डिप्रिसिएशन का रेट वगैरह तो है नहीं, तो हम मानेंगे बाकी कुछ होता नहीं होगा, और वैसे भी लैंड है, इट वोंट गेट डिप्रिशिएटेड, तो अच्छी बात है अपने लिए। तो फिर tax base will be ten lakhs only. But अगर आप इंडिविजुअली बेचने का बात करोगे ना किसी पार्ट में, if you are willing to sell individually, तो आपको इंडेक्सेशन बेनिफिट मिलेगा, और इंडेक्सेशन बेनिफिट मिलेगा तो टैक्स बेस आपका पंद्रह लाख माना जाएगा। अब आप चारों केस में ये देख लेना कि कहां कहां आप इंडिविजुअल बेचने का देख रहे हो और कहां कहां आप स्लम सेल पे बेचने का देख रहे हो। मैं सिंप्लिसिटी पर्पस के लिए चारों केसेस में कैरिंग अमाउंट, टैक्स बेस, और अभी रेट नहीं है मेरे पास, अच्छा हाँ रेट तो है ही नहीं, तो मैं डिफर्ड टैक्स नहीं निकाल पाऊंगा, बस मैं बता पाऊंगा डिफरेंस का अमाउंट कितना है, ठीक है, ध्यान रखना। चलो तो देखते क्या बोलता है। सबसे पहले X intends to sell it as a part of slump sale of business, और मैंने क्या बोला, पहले दिन में कॉस्ट मॉडल अज्यूम करेंगे, तो कैरिंग अमाउंट रहेगा टेन लैक्स, टैक्स बेस इसमें दस लाख ही रहेगा, क्यों? स्लम सेल है ना, तो no indexation, no indexation benefit, तो डिफरेंस कितना आएगा? कुछ नहीं आएगा, डिफरेंस आएगा इल्ले, तो डिफरेंस नहीं है तो डिफर्ड टैक्स भी नहीं आएगा। वैसे डिफर्ड टैक्स निकाल भी नहीं पाओगे, रेट नहीं है मेरे पास, ठीक है। दूसरा, X intends to sell the land individually, तो कैरिंग अमाउंट तो दस लाख ही रहेगी, कॉस्ट मॉडल है, टैक्स बेस पंद्रह लाख हो जाएगा, बेचोगे इंडिविजुअली तो इंडेक्सेशन बेनिफिट मिलेगा, ठीक है, डिफरेंस आएगा पांच लाख का। अब एक बात बताओ, चलो आप मान लो बाई चांस ऐसा मान लो टैक्स रेट दे दिया थर्टी परसेंट, तो डिफर्ड टैक्स कितना आता, ये अज्यूम कर लो आप, अब एग्जाम में मत करना है ऐसे सिंप्लिसिटी पर्पस के लिए, तो आएगा वन पॉइंट फाइव लाख का डिफर्ड टैक्स, बट ये डी टी ए की डी टी एल, तो ये लैंड है, सिखाया था ना कैरिंग अमाउंट कम है, टैक्स बेस ज़्यादा है। हिंट क्या थी, always try to bring carrying amount towards tax base, carrying amount को टैक्स बेस के पास लेकर जाना है। देखो ये मेरा कैरिंग अमाउंट रिमोट वाला हाथ, टैक्स बेस, कैरिंग अमाउंट को टैक्स बेस के पास लेके जाना है, मतलब कैरिंग अमाउंट इंक्रीज करना है। वापस से कैरिंग अमाउंट को टैक्स बेस के पास लेके जाना है, कैरिंग अमाउंट इंक्रीज करना है। असेट का कैरिंग अमाउंट इंक्रीज करना है, लैंड इज असेट, तो असेट का कैरिंग अमाउंट इंक्रीज करने के लिए very good answer DTA create करते हैं। अगर ये डीटीए है, ये डीटीए है, तो इसके डिफरेंस का नाम होएगा taxable temporary difference, sorry deductible temporary difference, deductible temporary difference. मैं एक्स्ट्रा पढ़ा रहा हूँ, बाई चांस कभी पूछ लिया तो ठीक है, ध्यान रखना। ये थर्टी परसेंट मैंने अज्यूम किया, थर्टी परसेंट अज्यूम्ड, कल को उठ के बोलोगे कहाँ से आया सर आपको, क्लियर। आगे X has classified the land as IP. देखो आईपी में तो वैसे भी रिवाल मॉडल अवेलेबल नहीं है, कॉस्ट मॉडल ही अवेलेबल है। तो कैरिंग अमाउंट दस lakh, tax base and intends to sell individually, individual बेचेगा तो टैक्स बेस पंद्रह मिलेगा भाई, डिफरेंस वही पाँच का, और यहाँ भी डिडक्टेबल टेम्परेरी डिफरेंस ही आएगा। देखो डीटीए की वजह से बनता है डिडक्टेबल टेम्परेरी डिफरेंस, डीटीएल की वजह से बनता है टैक्सेबल टेम्परेरी डिफरेंस। आगे X follows reval model, reval model follow करोगे तो carrying amount twenty two, that is the fair value will become your carrying amount. आगे and intends to sell individually, अरे ले ले मेरा बाबू बेचेगा इंडिविजुअली तो टैक्स बेस तो पंद्रह मानेंगे विद इंडेक्सेशन, तो डिफरेंस आएगा सात लाख का। अब यहाँ कैरिंग अमाउंट ज्यादा है, टैक्स बेस कम है, अगर कैरिंग अमाउंट डिक्रीज करना है, यहाँ लैंड का कैरिंग अमाउंट डिक्रीज करना है तो डीटीएल क्रिएट करना पड़ेगा, ये बनेगा डीटीएल और ये बनेगा टैक्सेबल टेम्परेरी डिफरेंस। कहानी खत्म। तुमको समझता है मैंने क्या बोला? यस, चलो तो ये सोल्यूशन पढ़ लेना भाई, एकदम सिंपल है। अब आएगा leases, same question, same in question bank. जो सेम है ना मैं बता दूंगा, सेम इन क्वेश्चन बैंक, भरोसा करना मेरे ऊपर है <laughs> ठीक है, मैं ऐसे नहीं भगाने के लिए नहीं बोलूंगा, है। मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर थ्री है वन वन सिक्स का, एक बार एम टी पी आर टी वाले सेक्शन का, मेरे क्वेश्चन बैंक का, बट एनीवेज है क्वेश्चन बैंक में, टेंशन मत लो इसको, ठीक है। उसके बाद agriculture, this is there in question bank, again MTP RTP section में मिल जाएगा आपको। इंड एस टेन का ये भी है क्वेश्चन, क्वेश्चन बैंक में, ये भी एमटीपी आरटीपी सेक्शन के अंदर मिल जाएगा, मस्त डिस्कस किया हुआ है इसको, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद इंपेयरमेंट, ये नया क्वेश्चन है, it is simple but still नया है तो एलडीआर मार्क कर देना, सिंपल, ठीक है। क्या बोलता है सुन लो। At thirty first March eleven the assets of a CGU are being reviewed for impairment. The carrying value of the CGU's net asset is sixty five lakhs excluding any restoration provision. Restoration provision के बिना कितना है सीजीयू का वैल्यू? सिक्सटी फाइव लैक्स है sir. And the remaining useful life is eight years, कोई दिक्कत नहीं है सर। अब प्रोविजन का करना क्या है ये हम नीचे पढ़ते हैं एक बार। Management's approved budgets at thirty first March eleven include restructuring cost of three lakh fifty thousand to be incurred in the year twenty twelve. The restructuring is expected to generate cost savings of one lakh per annum. वो ये तो फ्यूचर की सेविंग्स है आपकी। प्रोविजन कितने का बनेगा?
थ्री लाख फिफ्टी का। वो भी अगर आपने इंड एस थर्टी सेवन भी पढ़ रखा है तो उसमें सीखते हैं कि रिस्ट्रक्चरिंग का प्रोविजन तब बनता है when management has a obligation. Obligation कब आएगा? जब प्लान रेडी है, आपने उसको अनाउंस वगैरह कर दिया, बेसिकली आपके ऊपर कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन आ चुका है, ठीक है। अब देखते हैं वो क्या हुआ है इसके अंदर। Formal budgets have been prepared for three years to thirty first March fourteen. A zero growth rate is assumed because market condition are extremely competitive. Cash flow estimates are as follows. दो कैश फ्लो दे रखा है, एक दे रखा है with restructuring consideration and without restructuring consideration. मतलब पहले वाले में आप रिस्ट्रक्चरिंग अज्यूम करोगे, सेकंड वाले में आप अज्यूम नहीं करोगे। अब कौन से कैश फ्लो कंसिडर करने पढ़ लेते हैं अपन नीचे। In 2012 the net cash flows without restructuring exceed the net cash flows with restructuring. बोलता है अगर आप 2011-12 में देखोगे तो अगर आप रिस्ट्रक्चरिंग करोगे तो सिर्फ फाइव लाख ट्वेंटी का कैश फ्लो है, और नहीं करोगे तो ज्यादा कैश फ्लो है। सर ऐसा कैसे? नहीं करने पे ज्यादा कैश फ्लो, धंधा का रिस्ट्रक्चर किया तो कम कैश फ्लो। वो बोलता है this is because of a provision, तीन लाख पचास का प्रोविजन कंसिडर किया इसलिए। Anyways the future cash flows have been discounted at four percent. ये हुई ना काम की बात। For simplicity it has been assumed that cash flows arise at the end of each year. Calculate impairment loss thirty first March eleven when. अब इन्होंने दोनों केस में अपने को अजम्पशन लगाना नहीं है कि हम कंसिडर करें कि नहीं करें, इन्होंने बोला आपको दोनों हिसाब से आंसर करना है। When restructuring cost is recognised in the financial statements of thirty first March eleven, पहला assumption. Second, restructuring cost is not recognised in the financial statements at thirty first March eleven. देखो अगर आपने रिस्ट्रक्चरिंग कॉस्ट बुक किया है तो फिर कैश फ्लो भी आपको ये लेना, ये वाला लेना पड़ेगा। अगर रिस्ट्रक्चरिंग कॉस्ट बुक नहीं किया है तो फिर वैल्यू इन यूज इसके हिसाब से आप निकाल लोगे। तो एक काम करते, इसको हल्का फुल्का सॉल्व कराने का ट्राई करता हूँ आपको मैं। इधर आ जाओ। सबसे पहले कौन सा क्वेश्चन है भाई ये? This is illustrate question number fifteen ना, इधर आ जाओ, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ठीक है। क्या बोलता है एकदम आराम से देखना। सबसे पहला केस वन विथ रिस्ट्रक्चरिंग। भाई तुमको चाहिए क्या? देखो तुमको इंपेयरमेंट टेस्टिंग करनी है, ठीक है। पहले ज्ञान दे देना, ठीक है, as per India thirty six blah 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 ज्ञान दे देना कि हम सीजीयू का इंपेयरमेंट टेस्ट कैसे करते हैं, और थोड़ा सा ज्ञान आप थर्टी सेवन का भी दे सकते हो कि कब बुक करते हैं provision, when there is obligation वगैरह, वो बेसिक ज्ञान दे देना। इनका ज्ञान पढ़ोगे बहुत लंबा चौड़ा है, उतना लिखना पॉसिबल नहीं है, आप अपने हिसाब से आंसर करना, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। इंपेयरमेंट टेस्ट करने के लिए सीजीयू का आपको दो चीज़ चाहिए, एक चाहिए कैरिंग अमाउंट, है ना, और दूसरा क्या चाहिए आपको, रिकवरेबल अमाउंट। ये दो चाहिए आपको, ठीक है। हम एक एक करके निकालेंगे। सबसे पहले रिकवरेबल बाद में निकाल, पहले कैरिंग अमाउंट निकालेंगे। तो कैरिंग अमाउंट कितना है आपका? कैरिंग अमाउंट दिया हुआ था मेरे ख्याल से it is given as sixty five lakhs.
अब एक खास बात पता है क्या आपकी, अगर आप रीस्ट्रक्चरिंग प्रोविजन को वैल्यू इन यूज के कैलकुलेशन में कंसिडर कर रहे हो तो फिर इसको आपको यहां भी कंसिडर करना पड़ेगा। ये सारे असेट्स होते हैं, रीस्ट्रक्चरिंग प्रोविजन एक लाइबिलिटी है, बराबर। सीजीयू की कैलकुलेशन में लाइबिलिटी लेस होती है अगर सीजीयू का पार्ट है तो। तो अगर आप इसको कंसिडर करोगे तो आपकी टोटल कैरिंग अमाउंट कितनी आ जाएगी, 61.5 lakhs if I am not wrong. Yes, now recoverable amount, इसमें आप सिर्फ वैल्यू इन यूज निकाल पाओगे, एफ वी एल का डेटा अपने पास अवेलेबल नहीं है। अब इतना मेहनत मत करो यार, देखो आपका टाइम कीमती है। मैं क्या करूंगा, बस मैं ये सारे कैश फ्लो को 4% पे डिस्काउंट कर लूंगा। मैं आईसीआई वाला आंसर कॉपी कर लूँ क्या, क्यों करें मेहनत फालतू की। आ जाओ, इन्होंने क्या ले रखा है देख लो इधर, with restructuring consideration present value ये रही 65.14। इन्होंने 3 डेसिमल दे रखा है, आप एग्जैक्ट लोगे तो भी चलेगा, 3 डेसिमल लोगे तो भी चलेगा। 65.14 कंसिडर कर लेते। तुमको समझा ना कुछ नहीं, विथ प्रोविजन वाले कैश फ्लोज को डिस्काउंट किया फॉर वैल्यू इन यूज, ठीक है। अरे आप, आपका टाइम बचा रहा, मुझे क्या, मैं तो कर लूंगा कैलकुलेट, टाइम पास हो जाएगा तुम्हारा। 65.14, बताओ इंपेयरमेंट लॉस कितना। अब एडी की तरह डिफरेंस मत निकाल लिया करो, कैरिंग अमाउंट कम है, रिकवरेबल ज्यादा है, there is no impairment loss भाई, there is no impairment loss, कोई इंपेयरमेंट लॉस ही नहीं है, है ना। पूछा क्या था अपने को, कैलकुलेट द इंपेयरमेंट लॉस, तो बताया कोई इंपेयरमेंट लॉस नहीं है भाई, सबको समझा गया। सेकंड वाला case, without restructuring, without restructuring, if there is no restructuring ना गाइस, तो उस केस में आपका कैरिंग अमाउंट 65 लैक्स रहेगा सीजीयू का, बराबर। रीस्ट्रक्चरिंग प्रोविजन आप कंसिडर नहीं करोगे क्योंकि हम ले रहे हैं विदाउट रिस्ट्रक्चरिंग, तो ये भी होगा विदाउट रिस्ट्रक्चरिंग, और जो रिकवरेबल अमाउंट है ना आपका वैल्यू इन यूज निकालोगे जिसमें, ये भी होगा विदाउट रिस्ट्रक्चरिंग। देख ले एक बार, कॉपी कर लेते हैं सर, आ जाओ। हम तो नहीं करेंगे मेहनत सर, एग्जाम में करेंगे मेहनत सर, है ना सर, हम तो स्मार्ट बच्चे हैं सर। इधर आ जाओ। <coughs> 62.73 है विदाउट रिस्ट्रक्चरिंग, 62.73 लिख लेते आ जाओ, 62.73 लैक्स। अब है इंपेयरमेंट लॉस, कैरिंग अमाउंट ज़्यादा है, रिकवरेबल कम है, जितना दिखा रहे हो उतना रिकवर ही नहीं कर पाओगे। तो 65 minus 62.73 which will give me 2.27 lakhs. Check कर लेते हैं एक बार अपन, Is it coming to 2.27 lakhs? Yes sir. तो देखो इन्होंने कैसे प्रेजेंट किया हुआ, पहले बहुत ज्ञान दिया हुआ इन्होंने अपने को, थोड़ा सा ज्ञान दिया हुआ पहले, ठीक है। तो पहले वाले इन, इन फर्स्ट केस प्रोविजन रहेगा 3.5 लाख का, इंपेयरमेंट लॉस रहेगा 0 का। सेकंड वाले केस में कोई प्रोविजन नहीं है, सिर्फ इंपेयरमेंट लॉस है 2.27 का। सर जैसे आपने प्रेजेंट किया वैसे करे करो ना, कोई दिक्कत नहीं है, बट ये फाइनल आंसर देना बहुत जरूरी है, वो दे देना बस। क्लियर? चलो क्वेश्चन खत्म, मजा आ गया। क्वेश्चन खत्म, पैसा हजम, मजा आ गया सर। क्लियर है वाला पार्ट क्या? एकदम क्लियर है सर, टेंशन ही नहीं हमको। तो ये था आपका इंपेयरमेंट वाला पार्ट। आगे बढ़ जाते हैं सर। उसके बाद है इंटेंजिबल, सेम क्वेश्चन है क्वेश्चन बैंक का, कर चुके हैं, पढ़ोगे समझेगा आपको, ठीक है। उसके बाद है पीपीई, ये भी सेम क्वेश्चन है क्वेश्चन बैंक का, क्वेश्चन बैंक में मेरे ख्याल से again this is question number 3 of question bank का, एमटीपी आरटीपी के सेक्शन का question number 3, same to same है। Borrowing cost again same question, अपन क्लास में कवर कर चुके हैं इसको क्वेश्चन बैंक का, ये भी शायद क्वेश्चन 2 या 3 है क्वेश्चन बैंक का, <laughs> ये भी क्वेश्चन बैंक में सर। हाँ ले ले ले, इजी इजी आरटीपी पूछेगा मेरा बाबू, हाँ ये भी कर चुके हैं भाई, कर लेना इसको। और कुछ है क्या? हाँ हाँ ये एक आखिरी, चलो कुछ तो आया नया सर, इसको भी मार्क कर देना एलडीआर, ठीक है। फटाफट से डिस्कस करते हैं, फिर आरटीपी खत्म है, खत्म, क्या बात करो सच्ची सर, ये करो पहले फिर करेंगे। इधर आओ, P and Q enter into a contractual arrangement to buy buildings that has 12 floors, 12 floor की बिल्डिंग है, which they will lease to other parties. तो पहले खरीदेंगे फिर दूसरों को भाड़े पे देंगे, पहले खरीदेंगे फिर दूसरों को भाड़े पे देंगे, ठीक है। P and Q are authorised to lease 5 floors each. P and Q can unilaterally make all the decisions related to the respective floors. इसका मतलब क्या है, मान लो द-, 12 फ्लोर्स है, 12 फ्लोर्स है, ठीक है। पहला पी क्यू, पी के पास 5 फ्लोर्स रहेंगे, क्यू के पास 5 फ्लोर्स रहेंगे। करते क्या इस फ्लोर का, खरीद के भाड़े पे चढ़ाते हैं, खरीद के भाड़े पे चढ़ाते हैं, मतलब it is more like a investment property, ठीक है। आगे देखते हैं, what about the remaining 2 floors. देखो पहले वापस पढ़ लेता हूँ। P and Q can unilaterally make all the decisions related to the respective floors and are entitled to all of the income from these floors. The remaining 2 floors will be jointly managed. All decisions concerning these 2 floors must be unanimously agreed, मतलब दोनों का, अ, शेयर लगेगा बाकी 2 फ्लोर में। तो 2 फ्लोर पी एंड क्यू जो रिमेनिंग 2 फ्लोर्स है, दोनों कंसिडर, दोनों, दोनों के पास डिसीजन मेकिंग है, क्या करना है, खुद करना है, भाड़े पे देना, जो भी है। P and Q will share net profit और नेट लॉसेस। देखो अपन ने पढ़ा था there is something on a joint arrangement, उसमें होता है जॉइंट ऑपरेशन और जॉइंट वेंचर। वेंचर कब होता है? एक तो जब आपने एक सेपरेट लीगल एंटिटी फॉर्म किया है एंड आपका हिस्सा नेट असेट्स में है, net profit, net loss, net assets में हिस्सा है आपका, ठीक है। सर यहाँ तो सेपरेट एंटिटी फॉर्म करने का बात ही नहीं किया है, तो हम मानते हैं कि एंटिटी फॉर्म कर लिया होगा, नहीं किया आप ऐसा मानते हो तो जॉइंट ऑपरेशन होगा, बट कुछ नहीं बोला, ये भी तो नहीं बोला ना, नहीं बनाया है, बराबर। तो इन्होंने क्या अज्यूम किया आईसीआई ने कि सेपरेट एंटिटी तो होगी, ठीक है। अब द मेन पार्ट इज, उन्होंने सबसे बड़ा हिंट क्या दिया है कि हिस्सा आपका नेट असेट्स या नेट प्रॉफिट्स में है, तो it is more like a joint venture for you. तो जो बाकी के दो फ्लोर है ना, जॉइंट वेंचर होंगे दोनों पार्टीज के लिए। तो अकाउंटिंग कैसे करेंगे? As per Ind AS 28 equity method follow करना पड़ेगा आपको। तो बोला हुआ है um, they will have the rights to the net assets of the arrangement, that is they both will have the right to the net assets of the arrangement. This is the main hint. देखो अगर ये नहीं बोलता ना तो फिर आप असम्पशन ले लेना कि यार <coughs> सेपरेट एंटिटी नहीं होगी तो फिर ये भी हो सकता है, तो मतलब आप यू कैन आंसर दोगलापंती से। जब वो क्लियरली हिंट दे रहा है कि जरा उनका हिस्सा नेट असेट्स के अंदर है, तो वो जॉइंट वेंचर का हिंट दे रहा है आपको basically. The leasing of the property is determined to be relevant activity, whether joint, whether this arrangement is a operation और वेंचर। सबसे पहली बात, ये दो फ्लोर्स के लिए बता रहा हूं मैं, बट इन्होंने जब आंसर किया तो तीन पार्ट में आंसर किया। पहला, जो पी के पास पांच फ्लोर्स है वो शॉर्टकट बताऊं, पी के लिए रहेगी इंड एस 40, क्योंकि ये पांच लोगों तो अकेला पी कंट्रोल कर रहा है, तो उसमें कोई मत लगाना 28 या ट्रिपल वन या जो भी है। ये जो क्यू कंट्रोल कर रहा है वो क्यू के लिए होगी इंड एस 40 आईपी। देखो जिसका कंट्रोल सिर्फ आपके पास है वो तो आपकी एसेट हो गई ना यार, that is not asset joint venture या जॉइंट अरेंजमेंट। ये जो दोनों पे कंट्रोल है आपका, उसके लिए अपन बात करेंगे तो ये वेंचर है। आप मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं दिखाता हूँ, इधर आओ। इन्होंने पहले बहुत ज्ञान दिया हुआ है, सर इतना ज्ञान हम कैसे लिखेंगे? अरे लिखो ना ऑन वर्ड्स में, कुछ नहीं। ट्रिपल वन इज जॉइंट अरेंजमेंट्स, बराबर, उसमें बताओ ऑपरेशन क्या होता है, वेंचर क्या होता है, डिफाइन करो ऑन वर्ड्स के अंदर। फिर बोलता है पहला पांच floor it is investment property for P, अगला पांच floor it is IP for Q, दो floor it is a joint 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 venture joint venture. क्यों? क्योंकि उनका हिस्सा किसमें, नेट असेट्स में हिस्सा है उनका, इसलिए। देखो मैं चाहूँ ना इस पे राम कथा जैसे बहुत बातें कर सकता हूँ, ठीक है, I can stretch it to, uh, more 15 minutes, but that is not our focus point. You guys know the concepts. आप अगर आरटीपी देखना आए हो इसका मतलब आपने एफआर पढ़ रखा है, you are here to check out some new question जो फटाफट से हो जाए। तो डर किस बात का, कर दिया ना 45 मिनट्स में कंप्लीट। अरे कर दिया ना तुम्हारे भाई ने, सारे नए क्वेश्चन, सारे केस सिनेरियोस खत्म। तो इसी बात पे जल्दी से बोलो एक के वाइस।
तो आई होप आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। हेल्पफुल रहेगा तो प्लीज़ एक कमेंट में बता के जाना कैसा लगा आपको आरटीपी। और टेंशन मत लो, कुछ भी रेलिवेंट होगा लाता हुआ चलूँगा आपके एग्जाम के लिए, बट अच्छे से पढ़ाई करना, मेहनत करना, and surely you will rock it. Okay, best of luck, see you everyone, thank you so much. और हाँ, ये जो पीडीएफ है I will upload, uh, on my Telegram, तो वहाँ से डाउनलोड कर लेना। उसके अलावा अगर कभी भी आप अपने फ्रेंड्स को कोई लेक्चर्स रिकमेंड करो तो ऑफिशियल वेबसाइट बी बी वर्चुअल डॉट कॉम वहाँ से रिकमेंड करना। आखिर में सर प्रचारण कर ही लिया आपने। <laughs> थैंक यू, चलो thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye and <laughs> all the best to everyone.